एक समय की बात है एक बर्गद के पेर पर कववा दमपती प्रेम पुरुबक रहते थे लेकिन उसी पेर पर एक साप रहता था जो हमेशा जब भी कववा अंडा देती थे उसे खा जाता था और इसी ताक में रहता था कि कव अंडा देगी और मैं खाऊंगा तंग आकर एक दीन कववा अपने गीदर मित्र के पास गया और बोला मित्र मैं क्या करूँ कुछ उपाय बताओ मैं बहुत चिंतित हूँ गीदर सोचा बोला तुम महल में जाओ रोज नहाने के लिए तलाब जाती है उस तलाब के पास तुम्हें उसके गहने मिलेंगे उसके गहने लेकर के ऊर्जाओ वहां से और आकर के जहां पर सांप रहती है वहां पर डाल दो फिर देखो जैसे ही कववा ने ऐसा किया साइनिक उसके पीछे पीछे दोरे और दोरते हुए आकर के जहां पर वो सांप रहती थी वहां वह अपने भाले से उसको निकालने का कोशिस किया अंत में क्या हुआ कि साप वहां से भाग गई और कोवा दोनों खुसी-खुसी रहने लगे तो आप देखेंगे कि इस वीडियो में देखिए दौर रहे हैं और दौरते-दौरते उजाएंगे और वहां से उसके गहने निकाल देंगे आपको वहां खुस तो यो को लाइक करे करें सब्सक्राइब करें सेयर करें और बताएं इससे क्या सिखेंगे